नमस्कार, मैं डॉक्टर सतीश शर्मा DHMS, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज का सवाल है, कॉन्स्टिपेशन को परमानेंटली कैसे ठीक किया जा सकता है? तो कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्ज़ रहना, पेट साफ ना होना, मल त्याग करने में तकलीफ होना, मल का कड़ापन होना। मेनली पेट साफ ना होने के कारण गैस बनने लगती है, एसिडिटी की शिकायत हो जाती है, मुंह में छाले हो जाते हैं, पेट में भारीपन रहने लगता है। तो कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा टेंशन में रहने के कारण या नींद पूरी ना होने के कारण, गलत खान पान की वजह से, ज़्यादा फास्ट फूड, तली फली चीज़ें खाना या मैदे की चीज़ें बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना, जिसकी वजह से आंतों में सूजन आ जाती है और कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज़ की प्रॉब्लम हो जाती है। पानी कम पीने की वजह से कब्ज़ की प्रॉब्लम हो सकती है। तो कब्ज़ को परमानेंटली ठीक करने के लिए आज मैं आपको एक होम्योपैथिक दवा बता रहा हूँ। दवा का नाम है डॉक्टर kabj clean plus BC4। ये टैक्टिस इंडिया का गवर्नमेंट अप्रूव्ड फार्मूलेशन है और दवा कॉम्बो पैक में रहती है। इसमें दो तरह का दवा होता है। पीने के लिए डॉक्टर kabj क्लीन ड्रॉप्स, जिसकी 20-20 बूंद दवा की एक कप पानी के अंदर मिलाकर दिन में 4 बार पीना होता है। और इसके साथ बायोकेमिक नंबर 4 की टैबलेट होती है, जो 4-4 गोली दिन में 3 बार चूसनी होती है। दवा को कम से कम 2-3 महीना ज़रूर लेना चाहिए। दवा के साथ खुशबू वाली चीज़ें नहीं लेनी है, जैसे कच्चा प्याज, कच्चा लहसुन, इलायची, सौंफ, हींग, कॉफ़ी और पानी की मात्रा ज़्यादा रखें। अधिक जानकारी के लिए कंपनी की वेबसाइट www.tactis.in या कंपनी का कॉन्टैक्ट नंबर भी नोट कर सकते हैं, 8285742000। और आप लोगों की सुविधा के लिए कंपनी का लिंक और कॉन्टैक्ट नंबर कमेंट में भी दे रहा हूँ। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.